हेलो दोस्तों, आपका स्वागत है फर्स्ट Annual Halloween Special में। वैसे तो Halloween है थर्टी फर्स्ट अक्टूबर को, पर इस पूरे महीने जो है मैं Horror Movies का रिव्यू करूंगा। मतलब कोशिश करूंगा ज़्यादा से ज़्यादा Horror Movies को कवर करने की। कुछ ऐसी फिल्में होंगी जो मुझे बहुत ज़्यादा पसंद है और कुछ फिल्में ऐसी होंगी जिन्हें देख के मुझे बचपन में तो डर लगता था, पर अब उतना नहीं लगता। अब लगता है कि यार ये इतनी भी ज़्यादा डरावनी नहीं है। तो यार आज हम जिस फिल्म के बारे में बात कर रहे हैं ना यार, उस फिल्म से वाकई में मुझे बहुत ज़्यादा डर लगता है। और यार मेरे को ना वैसे हॉरर फिल्म्स देख के डर नहीं लगता है, ठीक है, मैं ज़्यादातर हॉरर फिल्म्स बड़े आराम से देख लेता हूँ। बट यार ये वाली फिल्म मैं जब भी देखता हूँ ना, एक डेढ़ हफ्ता लग जाता है मुझे अपने दिमाग से इस फिल्म को निकालने में। इसका जो साइकोलॉजिकल इफेक्ट होता है ना मेरे दिमाग पे, वो बहुत खतरनाक होता है। तो यार ये फिल्म मेरे को तो हफ्तों हॉन्ट करती है, अब आपका मैं कह नहीं सकता, बट यार मुझे बहुत ज़बरदस्त लगती है, ठीक है। आज हम जिस फिल्म के बारे में बात कर रहे हैं ये रिलीज हुई थी दो हज़ार बारह में और फिल्म का नाम है Sinister. इस फिल्म को डायरेक्ट किया था स्कॉट डेरिक्सन ने। स्कॉट डेरिक्सन को जाना जाता है स्पूकी और हॉरर फिल्म्स बनाने के लिए। वो इससे पहले the exorcism of Emily Rose और हेलरेजर इन्फर्नो जैसी फिल्में बना चुके हैं और, और भी काफ़ी सारी हॉरर फिल्में उन्होंने करी हैं। इस फिल्म में आपको लीड रोल में देखने को मिलते हैं Ethan Hawke, उनके साथ जूलियट रायलेंस और जेम्स रैंसन। अब इस फिल्म के कहानी की बात करें तो जो Ethan Hawke है ना, वो है एक True-crime writer. वो जो है सच्ची क्राइम की घटनाओं पे जो है नॉवल लिखते हैं और जो उनकी लास्ट नॉवल थी ना, जो बेस्ट सेलर हुई थी, जिसकी वजह से वो फेमस हुए थे, वो आई थी दस साल पहले। अब दस साल से भी ज़्यादा समय हो चुका है और उन्होंने कुछ खास लिखा नहीं और दुनिया जो है उन्हें भूल सी गई है। तो वो काफ़ी ज़्यादा डेस्परेट है कुछ अच्छा लिखने के लिए। तो वो क्या करते हैं कि एक घर है जिसमें जो है कुछ क्राइम हुआ है, ठीक है, जिसमें काफ़ी सारे मर्डर्स हुए हैं, तो वो उस घर में जाके रहने लगते हैं। बेसिकली उस घर में शिफ्ट हो जाते हैं अपनी फैमिली को लेके, यानी कि अपने बीवी और बच्चों को लेके। फिर उस घर में ना उनको मिलते हैं कुछ वीडियो टेप्स और उस वीडियो टेप्स में होते हैं काफ़ी सारे मर्डर्स, ठीक है, मतलब अलग-अलग जगहों के ना कुछ मर्डर्स किए हुए दिखाए रहते हैं। तो वो क्या करते हैं, वो सोचते हैं कि यार मैं ना इस मिस्ट्री को सॉल्व करूंगा, मतलब इस मर्डर्स को सॉल्व करने की कोशिश करूंगा और साथ-साथ जो है नॉवल भी लिख लूंगा, तो मेरे को बढ़िया नॉवल लिखने को मिल जाएगी यहाँ पे रह के। अब तो ये बेसिकली इस फिल्म की जो एक आउटलाइन है प्लॉट की, वो मैंने आपको बता दी है, इस तरीके की ये फिल्म है, ठीक है। अब यार जो ये फिल्म का ओपनिंग शॉट है ना, वो मतलब ऐसा है कि आप देखते हो कि एक पेड़ में जो है एक फैमिली लटकी हुई है, मतलब उनको जो है फांसी लटका दिया गया है एक पेड़ में और कुछ दिखता नहीं है, ठीक है, और कुछ नहीं दिखा रखा है, चार जने लटके हुए हैं और वो बेसिकली ना वो सीन चलता रहता है, ऐसा नहीं कि एक दो सेकंड के लिए आके हट गया, वो सीन तब तक चलता रहता है जब तक हर एक बंदे का ना गला घुटने से जो है मौत नहीं हो जाती है। तो वो वाला सीन ना इतना ज़्यादा मेरे लिए अनकंफर्टेबल था, अनसेटलिंग था ना, मतलब यार मेरे को ना, मैं जब भी वो सीन देखता हूँ या उस बारे में सोचता हूँ ना, मेरे को गूज़बम्प्स आ जाते हैं यार। और यार ये वाला जो ओपनिंग सीन है ना, आप ओपनिंग सीन देख के ही समझ जाओगे कि मतलब ये फिल्म किस तरीके की होने वाली है, कितनी ज़बरदस्त होने वाली है।
और उसके बाद जब Ethan Hawke वो वीडियो टेप्स देखना शुरू करता है ना, मतलब यार स्पेशली वो इतना खतरनाक है ना देखने में, मतलब इतना डरावना है ना, मतलब बेसिकली यार जब ये फिल्म ना वो वीडियो टेप्स चलने जब शुरू होता है ना, ये फिल्म और भी ज़्यादा स्केरी बन जाती है, ठीक है। और स्पेशली जो वो लैंड मोवर वाला जो वीडियो टेप आता है ना भाई, मतलब मैं बता नहीं सकता यार, वो इतना डरावना है ना, मतलब उससे यार अभी भी मतलब अजीब सा हो जाता है उस बारे में सोच के भी, ठीक है। और उसके साथ साथ इसमें जो म्यूज़िक है, ओ भाई, मतलब स्पेशली जब वीडियो टेप्स चलते हैं और वो म्यूज़िक बजता है ना, मतलब मतलब फुल वैसा हो जाता है कि यार मतलब बहुत ही खतरनाक आप हॉरर देख रहे हो, ठीक है। तो क्रिस्टोफर यंग ने जो म्यूज़िक कंपोज किया है ना वो बहुत ही ज़बरदस्त है, वो बहुत ही ज़्यादा डरावना है, बहुत ही ज़्यादा ईरी और स्पूकी फीलिंग देता है। बेसिकली यार अगर आप इस फिल्म में से ना मतलब ये म्यूज़िक हटा दोगे ना तो ये आपको रियलाइज़ होगा कि फिल्म इतनी भी ज़्यादा स्केरी नहीं है। तो आप समझ रहे हो कि इसका जो म्यूज़िक है ना फिल्म का वो कितना ज़बरदस्त है और जो है क्रिस्टोफर यंग ने कितना बढ़िया काम किया है। तो अगर ये सीन्स और म्यूज़िक अगर आपके लिए काफ़ी नहीं है और आपको अभी डर नहीं लग रहा है तो भाई इसमें जो लाइटिंग है, इस फिल्म की जो लाइटिंग है ना वो इतनी ज़बरदस्त है ना, मतलब यार हॉरर फिल्म्स की लाइटिंग होना तो यार ऐसी हो, मतलब इतनी प्यारी लाइटिंग है ना इस फिल्म की। जैसे Ethan Hawke जो है अपने ऑफिस में घुसता है ना, अब क्योंकि वो राइटर है तो उस घर से ही काम करता है, तो जो है घर पे ही राइटिंग करता है ना, तो उसने अपने घर के एक कमरे को जो है ऑफिस बना रखा है, ठीक है ना, जहाँ पे वो सारी जो है डिटेल्स वगैरह रखता है, केस वगैरह की सब चीज़ मतलब रिसर्च करता रहता है ना। तो वहीं पे जो है जैसे वो उस कमरे में घुसता है ना, वो कमरा हमेशा अंधेरा दिखाते हैं, ठीक है। और जब वो घुसता है तो हमें उसकी शेडो दिखती है, मतलब परछाई सी दिखती है ना, वो ढंग से तो दिखता नहीं है। फिर वो वहाँ पे लैम्प जलाता है और वो जो रोशनी है लैम्प की वो उसके फेस पे पड़ती है येलो कलर की, ठीक है। उससे जो है हमें उसका स्किन कलर दिखता है, मतलब उसका फेस दिखता है उसके बाद। और जो उसकी बॉडी है ना वो हमें एज अ शेडो ही दिखती है। और फिर वो जो वीडियो टेप्स चलाना शुरू करता है, और वीडियो टेप्स तो वैसे ही इतने खतरनाक है, तो ये जो पूरा मतलब जो ये फीलिंग आती है ना, जो लाइटिंग जिस तरीके से यूज़ की गई है और जो वो पूरा घर है, घर पे जिस तरीके से लाइट्स दिखाई है, और लाइट्स का ना बहुत कम यूज़ किया है, मतलब आ-, आप बोल सकते हो कि इसमें बहुत कम लाइट है, ठीक है। काफ़ी डार्क मूवी है और ऐसा नहीं कि आपको कुछ दिख नहीं रहा है, सब चीज़ दिखेगी और बड़े ही मतलब क्लेवर तरीके से लाइटिंग का यूज़ किया गया है। ऐसा आपको रेयरली किसी हॉरर फिल्म में देखने को मिलेगा, क्योंकि हॉरर फिल्म में या तो सब कुछ बहुत ज़्यादा लाइटेड होता है या बहुत ही अंधेरा होता है। तो इसमें जो बैलेंस बनाया है ना वो बहुत अच्छा है, ठीक है। और इस फिल्म के जो कैरेक्टर्स है वो फुल फ्लेश्ड आउट है, ठीक है। अब जैसे कि यार Ethan Hawke है ना, उसका जो कैरेक्टर आपको पता है कि इसने 10 साल से कुछ अच्छा लिखा नहीं है, इसी वजह से ये ऐसे घर में आके रह रहा है जहाँ पे कुछ समय पहले कुछ क्राइम हुआ है और जो वहाँ पे बैठ के लिख रहा है, पूरी फैमिली को वहाँ ले आया है। तो यार वो हर चीज़ करने को तैयार है, मतलब कुछ भी करने को तैयार है, क्योंकि वो उसे वो फेम, उसे वो वापस से फेमस होना है ना, उसको वो फेम चाहिए, ठीक है। वो बुक लिखनी है, उसको बढ़िया बुक लिखनी है। अब होता ही है ना कि बात ही कोई भी चीज़ फ्री तो नहीं होती, हर चीज़ की एक कॉस्ट होती है, तो वो किस हद तक जाने के लिए तैयार है कि नहीं।
तो ये है ना कि जब उस बंदे को रियलाइज़ होता है ना कि भाई मैं मतलब यहाँ पे रह के उसके लव्ड वंस के लिए खतरा है, कुछ डेंजरस है, तो वो इस हद तक रेडी हो जाता है पीछे स्टेप बैक करने के लिए ना कि मतलब यार मैं मतलब लिखना ही छोड़ दूंगा, मैं जीवन में कभी लिखूंगा नहीं, पर मैं स्टेप बैक कर लूँगा, मुझे जो है मेरी फैमिली ज़्यादा प्यारी है। तो इसके कैरेक्टर्स इस तरीके के। अब जैसे जो वाइफ है जिनका रोल किया है जूलियट रायलेंस ने, तो यार वो जो है ना, जो मतलब Ethan Hawke की वाइफ बनी है, वो भी ऐसी है कि वो काफ़ी ज़्यादा सपोर्टिव है, अपने हस्बैंड को ना हर चीज़ में सपोर्ट करती है, बट ऐसा नहीं है कि वो कुछ बोलती नहीं है। जब उसे लगता है ना कि चीज़ें गलत हो रही है या उसके दिमाग में जो भी होगा वो बोलती है, उसको लगता है कि उसका हस्बैंड गलत जा रहा है, गलत ट्रैक पे जा रहा है, तो उसे रोकेगी, टोकेगी। उसको लगेगा ना कि यार ये इतना ज़्यादा ड्रिंक कर रहा है, मतलब ऐसी चीज़ें तो ये तब करता था जब इसकी बुक ख़त्म होने वाली होती थी, और ये ज़्यादा डार्क जोन में इतने जल्दी चले गया है, तो उस चीज़ से उसे रोकने की भी कोशिश करती है। तो आपको दिखता है कि कैरेक्टर्स जो है कितने रियलिस्टिक लगते हैं इसमें। और जो बच्चों का भी जो कैरेक्टर्स है यार वो भी काफ़ी अच्छा है, क्योंकि ना उन्हें प्रॉब्लम होती है उस नए घर में आने से, मतलब क्या चीज़ की उन्हें उलझने हो रही है, क्या चीज़ में उनका बिहेवियर में चेंज आया, क्यों आया है, वो सब आपको इस फिल्म में देखने को मिलता है। तो ये चीज़ मुझे काफ़ी अच्छी लगी कि इसमें हर एक डिटेल ना काफ़ी अच्छे से दी गई है। पर यार इस फिल्म में भी ना एक प्रॉब्लम तो है, ठीक है, और वो ये है कि इसमें जो जंप स्केयर आता है ना, अब जब आप ये फिल्म देखोगे ना तो आप समझ जाओगे मैं कौन से जंप स्केयर की बात कर रहा हूँ, ठीक है, जिसमें बेसिकली जो कैरेक्टर्स के जो घोस्ट है वो जंप कर रहे हैं, ठीक है, वो वाला सीन है। इससे कुछ स्पॉइल नहीं हुआ, जब आप देखोगे तो आप समझ ही जाओगे और आप रियलाइज़ करोगे वाला सीन देख के कि यार ये सीन डाला ही क्यों है। फिल्म इतने अच्छे फ्लो में चलती है, इतना बढ़िया सब कुछ हो रहा है, ये सीन अगर नहीं होता ना तो ये फिल्म ज़्यादा बेटर हो सकती थी, मतलब ये फिल्म और भी ज़्यादा अच्छी होती अगर एक पर्टिकुलर ये सीन ना होता, क्योंकि इसका कोई रीज़न ही नहीं है कि ये क्यों है, मतलब कोई वजह ही नहीं है। और मुझे आज तक समझ में नहीं आया कि ये सीन डाला क्यों। और मैं जितने भी लोगों से बात करता हूँ ना, सब यही बोलते हैं कि यार इस सीन की ना ज़रूरत ही नहीं थी, अगर ये सीन नहीं होता तो ये फिल्म ज़्यादा अच्छी लगती। और लास्ट में भी एक सीन आता है, मतलब जब ये फिल्म बिल्कुल ख़त्म हो जाती है ना, लास्ट सीन जो है उसमें भी एक जंप स्केयर है, वो तो मुझे फ़नी लगी यार, उसके लिए तो मुझे और कुछ बोलना ही नहीं है, मतलब वो तो मुझे लगा कि वो बेकार ही था, मतलब वो फालतू में ही था, ठीक है, वो तो बिल्कुल ही बेकार था। तो कमी के नाम पे तो यही कमी थी, ठीक है। अब जैसे कि ओपनिंग सीन से लेके इस फिल्म की जो म्यूज़िक है, लाइटिंग है, कैरेक्टर्स है, स्क्रिप्ट है, मतलब सब कुछ ना इतना अच्छा है, मतलब हर एक हॉरर फैन को अच्छा लगेगा, सब चीज़ बढ़िया है, ठीक है। अब बात कर लेते हैं कि इस फिल्म की एंडिंग कैसी है। तो और मैं बोलूँगा कि एंडिंग मुझे तो काफ़ी ज़्यादा पसंद है, क्योंकि देखो एक तो जब Ethan Hawke का जो कैरेक्टर है ना, जब उसको रियलाइज़ होता है कि भाई क्या हो रहा है और क्या होने वाला है, जब उसको समझ में आती है ना चीज़ें पूरी, तो वो डर जाता है। और भाई उसको देख के ना मैं भी डर जाता हूँ, क्योंकि मुझे भी पता है भाई इस बंदे की अब लगने वाली है और इसकी लग गई है और फिल्म बिल्कुल ख़त्म होने वाली है, तब बिल्कुल लास्ट का टाइम है, मुझे पता है अब भाई और हो गया काम, अब बजने वाली है बैंड, और उस समय ना मुझे भी अंदर से डर लगता है। तो ये फिल्म का एंड मुझे काफ़ी ज़्यादा पसंद आया। और दूसरी बात ये कि जिस लोर की इसमें बात की गई है ना, जिस भूत की कहानी की बात है, या जो वो मेन जो भूत है ना, वो जो है, ठीक है, उसका जो अगर आप उसका बैकग्राउंड वैसे आप उसके बारे में जानते ही होंगे, क्योंकि यार इस लोर के बारे में बहुत ज़्यादा मतलब सुना होगा आपने, मतलब बहुत सारी हॉरर फिल्मों में देखा होगा इस लोर के बारे में। तो जब उस लोर के बारे में आप सोचते हो ना, तो उस हिसाब से एंडिंग एकदम परफेक्ट एंडिंग है, ठीक है। तो उस भूत की कहानी के हिसाब से ये एंडिंग बिल्कुल परफेक्ट है। अब वो भूत कौन सा है वो मैं बिल्कुल नहीं बताऊंगा, क्योंकि बता दूंगा तो फिर फिल्म देखने में मज़ा नहीं आएगा ना। तो मैंने आपके लिए बिल्कुल भी बिना कुछ स्पॉइल के रिव्यू बनाया। मैं बोलूँगा कि यार ये फिल्म ना एक बार ज़रूर ट्राई करना, ठीक है। तो यार as a pure horror lover के हिसाब से मैं बोलूँ ना, तो इस फिल्म ने मुझे काफ़ी एंटरटेन किया और मैं इस फिल्म को जब भी देखता हूँ मैं एंटरटेन होता हूँ, ठीक है। हर डेढ़ दो साल में मैं इस फिल्म को देखता हूँ और मुझे पसंद आती है, मतलब मुझे उतना ही मज़ा आता है जितना फर्स्ट टाइम देखने में मज़ा आया था। अब रेटिंग की बात करें तो मैं इस फिल्म को डेफिनेटली फाइव में से फोर मार्क्स दूंगा और मुझे काफ़ी ज़्यादा अच्छी लगी है। एज अ हॉरर फिल्म ये बहुत अच्छी फिल्म है। तो यार वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना and thank you so much for watching. अब मिलते हैं किसी और वीडियो में, तब तक के लिए बाय।